हलो दोस्तों अगर आप यूटूबर बनना चाहते हैं और आपको थामनेल बनाने में बहुत परसानी होती है तो आज मैं बात करने वाला हूँ आप पर क्लिक करेंगे यहां पर इमेज साइज पर क्लिक करेंगे और यहां पर कस्टम पर क्लिक करेंगे और यहां देखिए यहां बहुत सारे आते हैं आप फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करेंगे और यहां से आप गैलरी से कोई भी फोटो ले लेंगे चलिए दोस्तों हम गैलरी सकते हैं और यहां से पतला या चोड़ा कर सकते हैं दोस्तों तो इसको हम इतने ही रहने देते हैं और यह देखिए दोस्तों इसको हम यहां पर इसको twor-select करें और फिर हम यहां पर plus वाले icon पर क्लिक करेंगे from gallery पर क्लिक करेंगे और यह देखें दोस्तों यहां पर album भी है album से clik करके हम अपने गालिर से एक और photo को select करेंगे और यह देखी यह photo हो गया यहाँ पर देख रहांगे यहांपर इसको हम हम लोग घुमाकर आपने फोटो को एड़ेस्ट कर लेंगे सही तरीके से जैसा हम लोग को चाहिए तो यह देखें दोस्तों हमने इसको एड़ेस्ट कर लिए इस तरह से और नीची में देखिए दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे आप्सन दिख रहा होंगे यह देखिए करा तो आप कुरेंगे और यह तरह देखिए दोस्तों यहाँ पर अपने फोटो को कॉप करना है काफी करना ù निचे करेंगे और यहां से हम यहां पर ती साइज पर जाएंगे और इसका साइज बढ़ा लेंगे और इसको हम जहां पर रखना चाहते हैं वहां पर इसको रख सकते दोस्तों इस तरह से और इस टेक्ट पर क्लिक करेंगे दोस्तों और इसको इडिट करना हो जैसे कि इसका कलर चेंज करना हो तो यहां नीचे आके यहां कलर का देखिए दोस्तों इस तरह का आप बैक्राउंड लगा सकते हैं और यहां पर देखिए दोस्तों यहां इस ट्रॉक है अपने टेक्स्ट पर कोई इस ट्रॉक लगाना इस तरह का कोई कलर का यह देखिए यह देखिए दोस्तों इस तरह का यह देखिए यहां पर बहुत सारे option मिल जाते हैं तो मैंने आपको simple तरीका बताया जिससे आप अपना thumbnail बना सकते दोस्तों तो इस application का यूज़ करें बाए